जब भी रेस्टोरेंट और ढाबा स्टाइल का matar paneer घर पे बनाने का मन करता है तो हम सबसे पहले चेक करते हैं कि वो पैकेट वाला पनीर मसाला है कि नहीं, सॉसेज है कि नहीं, क्रीम है कि नहीं। अगर इसमें से एक भी चीज़ मिस होता है ना तो हमारा मन नहीं करता है बनाने का। तो आज इन सब झंझटों को दूर करते हैं और घर के ही मसालों से बनाते हैं matar paneer ki sabji. स्वाद ऐसा कि ढाबा और रेस्टोरेंट सब भूल जाएंगे। एकदम बेसिक मसालों के साथ बनाएंगे हम लोग और बिना मार्केट का मसाला यूज़ किए बनाएंगे। चलिए बनाते हैं matar paneer ki sabji. हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल Deshi Various Food में। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। यहाँ पर मैंने 500 ग्राम के करीब पनीर लिया है और इसे छोटे-छोटे क्यूब में कट कर लिया है। अब मसाला देख लेते हैं जिसका हमें पेस्ट बनाना है। मसाला में मैंने प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च, दो टेबल स्पून जीरा, एक टेबल स्पून Black pepper, एक बड़ी इलायची, दो लौंग और छोटा सा दालचीनी लिया है। इन सभी का हमें फाइन सा पेस्ट बना लेना है। यहाँ पर मैंने बीस काजू लिया है, इसको भी हम तल के निकाल लेंगे और उसके बाद इसका फाइन सा पेस्ट बना लेंगे। अब फ़ोरन देख लेते हैं। फ़ोरन में मैंने प्याज, लहसुन, लौंग, बड़ी इलायची, तेज़पत्ता, मिर्ची और जीरा लिया है। फिर मैंने यहाँ चार टमाटर लिया है, 500 ग्राम के करीब हरा मटर लिया है और मैंने यहाँ पर एक शिमला मिर्च और एक प्याज को इस तरह से कट कर लिया है। प्लेट में रखे हुए मसाले को मैं एक जार में निकाल लूँगी और उसका एक फ़ाइन सा पेस्ट बना लूँगी। खड़े मसाले का अच्छा सा फाइन सा पेस्ट बनाने के बाद मैंने कढ़ाई रख लिया है। कढ़ाई जब गर्म हो गया था तब उसमें तेल डाल दे रही हूँ। तेल जब गर्म हो गया था तब मैं इसमें थोड़ा सा हल्दी डाल रही हूँ। हल्दी डालने के तुरंत बाद मैंने कट किया हुआ पनीर डाला है और उसके बाद उसको अच्छे से चला ले रही हूँ। यहाँ पर तेल में हल्दी डालने से पनीर में बहुत ही अच्छा कलर आता है और जो फूड कलर होता है हम उसको अवॉइड कर सकते हैं। यहाँ पर पनीर को हमें बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस पाँच मिनट के लिए हमें पनीर को फ्राई करना है। मार्केट का पनीर में हल्का खट्टापन होता है, तो अगर आप फ्राई कर लेंगे तो उसका जो खट्टापन है वो निकल जाएगा। अगर आपका पनीर थोड़ा सा टाइट है तो आप उसको कुनकुने पानी में डाल सकते हैं, पर यहाँ पर जो पनीर है वो बहुत सॉफ्ट है तो मैं उसको पानी में नहीं डालूंगी। फिर मैं उसी तेल में जो कट किया हुआ शिमला मिर्च और प्याज था उसको दो से तीन मिनट के लिए मैं फ्राई करूँगी। यहाँ पर शिमला मिर्च और प्याज को ओवर कुक नहीं करना है, बस हल्का सा कच्चापन हटाने के लिए फ्राई करना है। शिमला मिर्च और प्याज को निकालने के बाद मैं उसी तेल में काजू डाल लूँगी और उसका सुनहरा कलर आने का वेट करूँगी। जैसे ही सुनहरा कलर आ जाएगा मैं काजू को निकाल लूँगी और उसका फाइन सा पेस्ट बना लूँगी। आप भी इस तरह से काजू का पेस्ट बनाइएगा, आप देखिएगा सब्जी का जो टेस्ट है ना वो बढ़ जाएगा। भुने हुए काजू के पेस्ट से ना बहुत ही अच्छा सोंधापन आता है सब्जी में और बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं उसी कढ़ाई में मसाला भूंजूंगी, आप चाहें तो कढ़ाई चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर मैं थोड़ा सा तेल को गर्म कर ले रही हूँ और उसके बाद मैं एक एक करके फ़ोरन डाल रही हूँ। फ़ोरन में मैंने डाला है बड़ी इलायची, लौंग, तेज़पत्ता, दो लाल मिर्च और लहसुन की कलियाँ। ये जब अच्छे से चटक गया तब मैं इसमें जीरा डाल रही हूँ और जीरा डालने के बाद मैं इसमें कट किया हुआ प्याज डाल रही हूँ। इन सबको अच्छे से चलाने के बाद मैं प्याज का गोल्डन ब्राउन होने का वेट करूँगी।
दो से तीन मिनट के बाद हमारा जो प्याज है ना वो अच्छा गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो अब मैं इसमें जो मसाला है जो हमने पीसा है उसको डालूँगी। मसाले को अच्छे से डाल लेने के बाद मैं इसको अच्छे से चला ले रही हूँ और अब मैं यहाँ पर स्पाइसेस ऐड करूँगी। यहाँ पर मैं थोड़ा सा हल्दी डाल रही हूँ और एक चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लाल मिर्च पाउडर कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इन सबको अच्छे से चलाने के बाद मैं मसाला को भूंजने के लिए छः से सात मिनट के लिए छोड़ दे रही हूँ। छः से सात मिनट के बाद जो हमारा मसाला है वो फिफ्टी परसेंट के करीब भुना गया है। तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी कट किया हुआ टमाटर और धनिया पत्ता। यहाँ पर जो धनिया पत्ता है ना, उसका मैंने डंठल ज़्यादातर लिया है। आप भी जो धनिया पत्ता का डंठल होता है ना, उसको आप लीजिएगा, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है मसाला में। टमाटर डालने के बाद मैं उसमें थोड़ा सा नमक डाल दे रही हूँ ताकि टमाटर अच्छे से पक जाए। और यहाँ पर मैं टमाटर को ढक दे रही हूँ, उसी के साथ मैं डाल दे रही हूँ धनिया पत्ता। मसाला यहाँ जले ना, इसलिए मैं यहाँ पर तीन से चार चम्मच के करीब पानी डाल दे रही हूँ और टमाटर को पकने के लिए छोड़ दे रही हूँ पाँच से छः मिनट के लिए। पाँच से छः मिनट के बाद मैंने चेक किया तो टमाटर जो है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं हुआ है, इसलिए मैं उसको अच्छे से चला ले रही हूँ और उसके बाद इसको अच्छे से सॉफ्ट होने के लिए छोड़ दे रही हूँ पाँच से छः मिनट के लिए। पाँच से छः मिनट के बाद जो टमाटर है वो अच्छे से सॉफ्ट हो गया था तो अब मैं मसालों को अच्छे से चला ले रही हूँ। जो टमाटर है उसको अच्छे से थास ले रही हूँ। अब मैं इसके बाद डालूँगी काजू। ये वही काजू है जिसे हमने तल के निकाला था और उसका मैंने फिर फाइन सा पेस्ट बना लिया है। काजू को अच्छे से डाल लेने के बाद अब मैं इसको चला ले रही हूँ। अब मसाला भुंजाने का वेट करेंगे कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए। मसाला को पूरा भुंजाने में कम से कम 15 मिनट लगा है। आप देख सकते हैं पूरा जो ऑयल है वो ऊपर आ गया है। यहाँ पर मसाला 90 परसेंट के करीब पक गया है। तो अब मैं इसको अच्छे से चला ले रही हूँ। अब मैं इसी स्टेज में मैं डाल रही हूँ मटर। यहाँ पर जो मटर है वो ताज़ा मटर है, इसलिए मैं इसको ज़्यादा कुक नहीं करूँगी। उसी के साथ मैं डालूँगी जो पनीर है जिसे हमने फ्राई करके निकाला है उसको, ताकि जो मसाला में ना पनीर का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आ जाए। इन सबको अच्छे से चलाने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच घर का मलाई, जिसे हम फ्रेश क्रीम कहते हैं। उसी के साथ मैं ऐड करूँगी धनिया पत्ता। इन सबको अच्छे से डालकर मैं अच्छे से चला लूँगी। अब मैं यहाँ पर मलाई का भुंजाने का वेट करूँगी कम से कम पाँच से छः मिनट के लिए। मसाले का भूंजना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हमने कच्चा मसाला यूज़ किया है, इसलिए मसाले का भुनाना बहुत ही ज़रूरी है। प्रॉपर टाइम दीजिएगा आप मसाले को भूंजने के लिए और सीम आँच में आप मसाला भूंजिएगा। मलाई डालने के पाँच मिनट बाद आप देख सकते हैं जो सब्ज़ी है ना, उसमें बहुत ही अच्छा कलर आ गया है और जो ऑयल है वो एकदम सेपरेट हो गया है। इससे पता चल रहा है कि हमारा जो मसाला है ना, वो बहुत ही अच्छे से भुना गया है। आप भी इसी तरह से मसाला भूंजिएगा। इन सबको अच्छे से चलाने के बाद अब मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ। आप अपने अनुसार पानी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर डेढ़ गिलास के करीब पानी ऐड किया है और इसको अच्छे से चलाने के बाद मैं अब एक उबाल आने का वेट करूँगी और इसको ढककर छोड़ दूँगी।
छः सात मिनट के बाद हमारे सब्ज़ी में बहुत ही अच्छा सा उबाल आ गया है। तो अब मैं उसको एक बार चला ले रही हूँ। सब्ज़ी का जो थिकनेस है वो एकदम परफेक्ट है। तो अब मैं इसमें जो फ्राई किया हुआ शिमला मिर्च और प्याज था उसको डाल दे रही हूँ। और यहाँ पर रेस्टोरेंट स्टाइल देने के लिए एक छोटा सा क्यूब में रख ली थी पनीर का, उसको मैं ग्रेट करके डाल दे रही हूँ। इससे क्या होता है ना, जो ग्रेवी में ना बहुत ही अच्छा थिकनेस आता है और फ्लेवर भी बढ़ जाता है। इन सबको अच्छे से चलाने के बाद हमारा सब्ज़ी बनके तैयार हो गया है। आप भी इस तरीके से सब्ज़ी बनाइएगा, बहुत ही अच्छा लगता है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी था। आपको ये रेसिपी कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइएगा। मेरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद। तो मिलती हूँ आपको मैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।